Golu Raja से एक पत्रकार पूछता है कि अक्सर आपके ऐसे कई वीडियोस वायरल होते हैं जिसमें आप मंच पर खड़े होकर बातों ही बातों में अपने साथ प्रोग्राम करने वाली महिला कलाकार को कुछ न कुछ बोलते रहते हैं, जिससे ये होता है कि आपके मंच पर ही विवाद हो जाता है, लड़कियां आपको डांटने लगती हैं या आप कई बार लड़कियों को डांट देते हैं और कुछ न कुछ करके आप विवाद करा ही देते हैं। कई बार प्रोग्राम खत्म होने के बाद आप विवादों के घेरे में आ जाते हैं। तो क्या Golu Raja ये सब जानबूझकर बोलते हैं या करते हैं? तो Golu Raja कहते हैं कि हम जब मंच पर चढ़ जाते हैं तो हम सोचते हैं कि पब्लिक को झुमाने का कोई कसर न छोड़े, इसलिए हम कुछ भी बोलते रहते हैं, समा बांधते रहते हैं। हम मंच पर जाने से पहले कुछ भी सोच कर नहीं जाते हैं कि हमको क्या बोलना है, क्या करना है। बस उस वक्त मंच पर जैसा माहौल रहता है हम वैसा ही बोलते हैं और करते हैं। मेरा जो होता है रियल होता है, बनावटी कुछ भी नहीं होता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कभी-कभी मंच पर कुछ घमंडी लड़कियां भी आ जाती हैं जो जानबूझकर बात को विवाद में ला देती हैं। बाकी गोलू कह रहे हैं कि हम आज तक कोई भी ऐसा गाना नहीं गाए हैं जिससे किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचे। बाकी ये सब सुनने के बाद लगता है कि Golu Raja जैसा झूठा और ढोंगी इंसान इस पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री में कोई नहीं है। और Golu Raja की इन्हीं आदतों को देखकर लगता है कि वो कलाकार कहलाने के हकदार हैं ही नहीं। सबको पता है कि Golu Raja मंच पर लड़कियों के साथ कितनी बदतमीजी करते हैं, अपने साथ काम करने वाली लड़कियों को मंच पर किस तरह से Golu Raja जलील करते हैं, और ये हर बार कुछ न कुछ ऐसा कर जाते हैं कि लड़कियां इनसे नाराज हो जाती हैं। ये हर किसी को पता है कि सोना सिंह के लिए Golu Raja ने मंच पर कितना अश्लील गाना गाया था। ये भी सबने देखा था कि Golu Raja अक्षरा सिंह के लिए मन से क्या कुछ बोले थे। लेकिन इसके बावजूद भी Golu Raja अभी भी ये नहीं मान रहे हैं कि वो लड़कियों के साथ मंच पर दुर्व्यवहार करते हैं। और तो और जो लड़कियां Golu Raja के इस तरीके के व्यवहार का विरोध करती हैं, उन लड़कियों को Golu Raja घमंडी कह रहे हैं। और आज की इस वीडियो में हम इसी बिंदु पर बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। Golu Raja की सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि वो कहीं भी अपनी गलती नहीं मानते हैं। वो ये कभी स्वीकारते नहीं हैं कि मंच पर महिला कलाकारों के साथ वो कितने गंदे तरीके से पेश आते हैं। और तो और उनकी बेशर्मी की हद तब पार हो जाती है जब उन्होंने सोना सिंह जैसी लड़कियों को घमंडी कहा। और Golu Raja सोना सिंह को घमंडी इसलिए भी कह रहे हैं क्योंकि सोना सिंह ने उनको भरे मंच पर लज्जित कर दिया था। सोना सिंह ने तमाम दर्शकों के सामने Golu Raja को उनकी औकात दिखा दी थी। बाकी हम ये सब इसलिए कह रहे हैं क्योंकि Golu Raja अपने सफलता और दारू के नशे में मंच पर चढ़कर ये भूल जाते हैं कि उनको महिलाओं के साथ किस तरीके से पेश आना है। मतलब Golu Raja की बातों से तो साफ यही लग रहा है कि Golu Raja के साथ मंच पर जो भी लड़कियां प्रोग्राम करती हैं, चाहे वो गाना गाती हैं या डांस करती हैं, सिंगर हो या डांसर हो, वो लड़कियां Golu Raja के नज़र में तभी सही हैं जब वो Golu Raja या उन जैसे कलाकारों को एंटरटेन करें, अपने साथ मंच पर गंदा गंदा मजाक करने दें, द्विअर्थी संवाद करने दें, उनकी बातों का बुरा न माने, उनके साथ Golu Raja को बदतमीजी करने दें, अपने आप को इधर उधर छूने दें, खुद को गोलू राजा की बाहों में मंच पर भरने दें, किसी की भी नाजायज साली बन जाएं तो किसी की सरहज बन जाएं। और जो लड़की ये सब करेगी वो गोलू राजा की पसंदीदा होगी, गोलू राजा उसकी खूब तारीफ करेंगे और तो और अपने साथ हर प्रोग्राम में लेकर जाएंगे, खूब कार्यक्रम दिलवाएंगे, गाना गाने में मदद करेंगे। लेकिन सोना सिंह जैसी लड़कियां, अक्षरा सिंह जैसी लड़कियां गोलू राजा के नज़र में घमंडी कलाकार हैं। ऐसी लड़कियां, ऐसी लड़कियों में ईगो है, एटीट्यूड है, मतलब जो लड़की अपने लिए स्टैंड ले रही है, अपने आत्मसम्मान, सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए आवाज उठा रही है और जो ये कहने का हिम्मत जुटा रही है कि आप मेरे साथ मंच पर बदतमीजी से पेश नहीं आ सकते हैं, वो लड़की घमंडी है। जो निशा पांडे जैसी कलाकार जो भरे मंच पर अपने बाप भाई की उम्र के दर्शकों के सामने मंच पर गोलू राजा के साथ कमर तोड़ डांस कर रही है, गोलू राजा के कमर में कमर सटाकर दर्शकों का मनोरंजन कर रही है, वैसी लड़कियां गोलू राजा के लिए अच्छी हैं। मतलब अगर आप भोजपुरी की महिला कलाकार हैं और अगर आप चाहती हैं कि आपको गोलू राजा लगातार प्रोग्राम दिलवाएं तो आपको मंच पर गोलू राजा के लिए न्यौछावर होना पड़ेगा, आपको खुद को समर्पित करना पड़ेगा ताकि गोलू राजा जैसे कलाकार जो चाहें आपके साथ पब्लिक के सामने कर सके और आप चू तक मत बोलिए। बाकी हम पहले भी कहे हैं और अभी भी कह रहे हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री एकमात्र ऐसी इंडस्ट्री है जहां लड़कियों को सिर्फ ठंडी आई तो ठंडी का रजाई, कम्बल, हीटर यही समझा जाता है और गर्मी आने पर उन्हीं लड़कियों के कुर्ती में कूलर लगाया जाता है, तो कोई उन्हीं लड़कियों के साड़ी से ताड़ी भी पीने लगता है, तो कोई जबरदस्ती पेट के नीचे साड़ी पहनाता है। बाकी आप ऐसे लोगों के लिए, गोलू राजा जैसे तुच्छ कलाकारों के लिए क्या कहना चाहेंगे, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।